So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys आज हम बात करेंगे Adani Power के बारे में। सो गाइस Adani Power बिल्कुल भी यहाँ पर तगड़े रिटर्न दे रहा है और बिल्कुल भी यहाँ पर गिरने के मूड में तो नहीं दिख रहा है। और कल के लिए भी कुछ लेवल्स हम देखेंगे और कल कितना बढ़ सकता है वो भी हम देखेंगे। और एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो हम बात करते ही करते हैं। और गाइस Adani Power एक दमदार शेयर है और तगड़े रिटर्न देने के लिए रेडी है। और गाइस यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें होगी Adani Power को लेकर। और गाइस यहाँ पर Adani Power में अगर देखा जाए रिजल्ट्स तो आए ही है, तगड़े रिजल्ट्स तो आए ही है, साथ ही जो पैटर्न्स इसमें बने हैं एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से वो भी तगड़े हैं। और शॉर्ट टर्म बेसिस पे कल के लिए भी अगर कुछ देखें, इंट्राडे अगर आप ट्राई करते हो और स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो, स्टॉक्स में ट्रेडिंग करते हो, तो आपके लिए भी ये जो वीडियो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। सो गाइस यहाँ पर बात करेंगे पहले कल के लेवल्स के बारे में, फिर बात करेंगे हम इसके लॉन्ग टर्म के हिसाब से बारे में, और काफ़ी कुछ बातें होंगी इस वीडियो में। और वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो गाइस बात कर रहे हैं Adani Power Ltd के बारे में। पावर सेक्टर के दो ही दिग्गज शेयर हमें दिखते हैं, टाटा पावर और Adani Power, और बिल्कुल आने वाले टाइम में तगड़े रिटर्न देने के लिए रेडी रहने वाला है और अभी से ही इसे रिटर्न दे रहा है। और गाइस वही अगर देखा जाए एक सौ अठारह रुपये पच्चीस पैसे तक और स्टॉक ने आज दी है क्लोजिंग, और चार रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक में आज तगड़े रिटर्न देखने को हमें मिल रहे हैं। और 4.32% के हिसाब से जो बिल्कुल इंक्रीमेंट दिखाई दे रहा है, शानदार इंक्रीमेंट हमें दिखाई दे रहा है Adani Power Ltd में। और गाइस वही अगर देखा जाए आगे बढ़े तो कल के लिए क्या हो सकता है, तो कल के लिए हम बात करेंगे 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पर। 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पर हम ये देखने वाले हैं। और गाइस वही अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक्चुअल में चल क्या रहा है, अगर देखा जाए तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में एक रेजिस्टेंस मिला है और यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद फिर रेजिस्टेंस मिला, फिर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस, फिर नीचे आया। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो स्टॉक में कुछ इस तरीके के पैटर्न बन रहा है और फाइनली स्टॉक ने इस पर्टिकुलर लेवल पे दिया है ब्रेकआउट, और ब्रेकआउट के बाद ऊपर की ओर गया है। तो गाइस कल तो मैं भी मेरे हिसाब से टारगेट हो सकता है, टारगेट 125 के आसपास का, 125 के आसपास का टारगेट तो आप रख सकते हो। बट एज ए ऊपर भी टारगेट अगर आप देखोगे, अगर तगड़ी उछाल आया, तगड़ा उछाल हमें देखने को मिला तो 130 का टारगेट आप इसमें रख सकते हो। गाइस बिल्कुल तगड़े रिटर्न देने के लिए स्टॉक रेडी रह रहा है और बिल्कुल यहाँ पर 125 और 130 के आसपास का टारगेट यहाँ पर आपको मिल सकता है। बस आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, इसके वॉल्यूम्स भी तगड़े होने चाहिए। और गाइस वही अगर देखा जाए एज लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी बिल्कुल आप पॉजिटिव रहो, क्योंकि यहाँ पर से सपोर्ट लिया है स्टॉक ने, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, तो अपसाइड डाउन्स मोमेंटम यहाँ पर स्टॉक में चलते हुए नजर आ रहे हैं और बिल्कुल यहाँ पर भी ब्रेकआउट हमें मिला है। और गाइस ब्रेकआउट के बाद भी स्टॉक में 167 के आसपास का टारगेट आप रखो, क्योंकि यही से स्टॉक में एक गिरावट आई थी तो वो टारगेट आप इजी तरीके से रख सकते हो। और गाइस यही नहीं, एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से बड़े ओपन टारगेट भी आप इसमें रख सकते हो, क्योंकि इन पर्टिकुलर लेवल्स को अगर ये ब्रेक करता है तो एक बड़ा मोमेंटम इसमें पॉसिबल है। और कल ही मैंने बताया था कि एक रेंज में स्टॉक फंसा हुआ है गाइस, एक रेंज में स्टॉक फंसा हुआ था और उस रेंज को आज इसने ब्रेक कर दिया है। एक मिनट गाइस, मैं यहाँ पर जूम कर लेते हैं पहले और फिर बात करते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रेंज में स्टॉक फंसा हुआ था, अपसाइड डाउन मोमेंटम चल रहे थे और फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर जाने के लिए रेडी है। और यहाँ पर हम इंपॉर्टेंट चीज़ इसे इसलिए मान रहे हैं, रिटेस्ट करके ऊपर जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर रिजेक्शन था, यहाँ पर रिजेक्शन था, यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट करके स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो बिल्कुल आपको रेडी रहना है, एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से तगड़े रिटर्न देने के लिए रेडी ही है। और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर नौ रुपये पाँच पैंतालीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है और eight point sixty nine percent के हिसाब से रिटर्न दिए हैं। और एक महीने में दो रुपये बीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है वन पॉइंट नाइन्टी परसेंट के हिसाब से। और छः महीने की बात कर ले तो यहाँ पर पैंतीस पॉइंट बीस और रुपये के पैंतीस रुपये बीस पैसे के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है forty two point thirty eight percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर अब मार्केट कैप क्या कहता है, तो मार्केट कैप अगर देखा जाए forty five point fifty five thousand crore का मार्केट कैप है। और पी रेशियो क्या है, one sixty three point thirty three का पी रेशियो है। और यहाँ पर मार्केट कैप के हिसाब से एक चीज़ क्लियर है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। और गाइस वही अगर बात करें वन फिफ्टीन पॉइंट फोर्टी के आसपास का यहाँ स्टॉक ओपन हुआ था, हाई लगाया था एक सौ उन्नीस रुपये अस्सी पैसे का और लो लगाया था एक सौ बारह रुपये तीस पैसे के आसपास का। यहाँ पर अगर देखा जाए इसका और फिफ्टी टू वीक्स के हाई और लो का, तो फिफ्टी टू वीक्स का हाई क्या है, एक सौ छाछठ रुपये और नब्बे पैसे का हाई है और लो क्या है, एक बावन रुपये अस्सी पैसे का लो भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स की, तो रेजिस्टेंस लेवल में एक सौ इक्कीस रुपये सत्तावन पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ उनतीस रुपये अठहत्तर पैसे का और थर्ड है एक सौ पैंतीस रुपये जीरो सात पैसे का। और सपोर्ट लेवल्स काफ़ी नीचे है गाइस, तो यहाँ पर थोड़ा आपको संभल कर रहना पड़ सकता है क्योंकि कभी भी एक बड़ा अपसाइड ट्रेंड मोमेंटम आ सकता है। कल अगर मार्केट ओपन अच्छा पॉजिटिव रहता है तो 130 का टारगेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जा सकता है, बारह रुपये भी स्टॉक बढ़ सकता है मॉर्निंग में ही। सो गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर वन वीक केस में तो प्राइस परफॉर्मेंस में 9.06% के हिसाब से ये बढ़ा है। और गाइस वन मंथ की अगर बात करें 0.68% बढ़ा है। थ्री मंथ्स की बात करें तो 10.08% बढ़ा है। ईयर ऑन हाफ की बात करें 18.30% बढ़ा है। और वन ईयर की बात करें 107.29% तक बढ़ा है। और थ्री इयर्स की बात करें 199.75% के हिसाब से एक मोमेंटम है। और गाइस वही अगर बात करें ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की तो 6 करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। और एस्टरडे की बात करूँ तो 6 करोड़ का ट्रेड वैल्यू 22 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज में एट, एट करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और 82 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और गाइस सॉरी 1 करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन मंथ के एवरेज की अगर मैं बात करूँ तो वन थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटी टू लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हमें दोनों ही तगड़े देखने को मिल रहे हैं। और गाइस वही अगर बात करें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, 72% जो लोग हैं वो बाय करने के लिए कह रहे हैं और 17% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर आ, सेल करने के लिए और 11% जो लोग हैं कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो गाइस होल्ड के लिए कहा जा रहा है, सेल के लिए कहा जा रहा है और बाय के लिए भी कहा जा रहा है। डिपेंड ऑन यू आपको क्या करना है। और रेवेन्यूज़ की बात करें, रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे बड़े हैं। और साथ ही अगर बात कर लूँ मैं इसके नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर अगर देखो अब बारह सौ उनसत्तर करोड़ के आसपास का यहाँ पर नेट प्रॉफिट बढ़ा है 2021 में। बट अगर देखा जाए वही बाकी के नेट प्रॉफिट में रिकवरी की थी 2019 तक, बट कोविड में ही ये रिकवरी पूरी हो, यहाँ पर कोविड अगर नहीं रहता तो यही से एक यहाँ पर कुछ नंबर्स अलग ही होते, बट कोविड आ गया जिसके कारण से और ये रिकवरी धीमी हो गई और ये नीचे की ओर चला गया बाईस सौ चौहत्तर करोड़। और गाइस वही अगर बात कर लो शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में promoters, F I S, D I S, public, others, यहाँ पर पांचों की तगड़ी होल्डिंग है अदर्स को छोड़ के। तो 74.97% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है। अदर्स की बात करूँ 0.01% की होल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और पब्लिक होल्डिंग 8.46% की है। और यहाँ पर गाइस बात कर ले डी आई की होल्डिंग 5.56% की है और यहाँ पर एफ आई की होल्डिंग 11% की देखने को मिल जाएगी। और गाइस यहाँ पर adani power को लेकर कल क्या टारगेट हो सकता है तो हमने आपके साथ शेयर किया है। और गाइस काफ़ी कुछ बातें हमने आपके साथ शेयर की है। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.